Hello and welcome my dear friends. तो आज हम MCQs रिगार्डिंग हिस्ट्री लेके आ रहे हैं, ठीक है। कल के लेक्चर में हमने आपको बोला था कि हम आपको MCQs कराएंगे रिगार्डिंग the history. तो हमने आपको ये भी बताया था वीडियो के अंत में कि अगर आप चाहते हो आप अकाउंटेंसी के MCQs भी पढ़ें, इनके क्वेश्चन सॉल्व करें, तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना। तो बहुत सारे बच्चों ने मुझे पर्सनली भी फ़ोन किया और कमेंट सेक्शन में भी बोला था कि सर आप MCQS of accountancy भी करा दीजिए, ठीक है। तो आज हम हिस्ट्री के MCQs लेके आए हैं और प्लस एक्स्ट्रा मेहनत करी है, तो प्लस हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इस लेक्चर में हम आपके अकाउंटेंसी के भी क्वेश्चन कराएं, ठीक है। तो साथ ही साथ में आपका कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, मज़ा आएगा पढ़ने में, क्योंकि जब एंट्रोपी ज़्यादा बढ़ती है, जो बच्चे केमिस्ट्री पढ़ते होंगे या जिनको साइंस बैकग्राउंड है उनको तो पता होगी ना एंट्रोपी क्या चीज़ है। तो साइंस कहती है, केमिस्ट्री कहती है कि एंट्रोपी अगर बढ़ जाती है तो इंसान की स्टेबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाती है। मीन्स एंट्रोपी मतलब डिसऑर्डर, यानी हम हिस्ट्री के क्वेश्चन भी साथ में पढ़ेंगे, अकाउंटेंसी अकाउंटेंसी के क्वेश्चन भी साथ में पढ़ेंगे, तो डिसऑर्डर बढ़ेगा यार, तो एंट्रोपी बढ़ेगी, ठीक है। खैर कोई बात नहीं, स्टार्ट करते हैं हम आज का लेक्चर। तो लिखा है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन, पहले हम हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे। लिखा है who became the first PM of Jammu and Kashmir. तो मैंने कल के लेक्चर में आपको बोला, ठीक है। तो इसका हार्ड एंड फास्ट रूल तो कोई नहीं है, बस जिनको पता नहीं होगी वो तो याद रखें कि पहला पीएम जो जम्मू एंड कश्मीर के थे वो थे जस्टिस मेहरचंद महाजन। क्यों जस्टिस, मैंने आपको कल भी बोला, क्योंकि वो फिर इंडिया के थर्ड जस्ट, चीफ जस्टिस बन जाते हैं, ठीक है, ओके। तो मैंने आपको क्या बोला था, ठीक है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन आएगा बच्चों को, सर कहाँ गया ये ब्रश, ओके। तो अब यहाँ पे बच्चों को कंफ्यूजन आएगा कि सर आपने क्यों यहाँ पे पीएम लिखा, आपने सीएम क्यों नहीं लिखा। तो बेटा पहले पीएम हुआ करता था, प्राइम मिनिस्टर, फिर 1954 के बाद नॉमेनक्लेचर चेंज हो गया, तो फिर सीएम वाला मसला आ गया, वरना तो पहले पीएम प्राइम मिनिस्टर था और गवर्नर को सदर रियासत कहते थे। तो who was the first PM of Jammu and Kashmir, तो बेटा फर्स्ट थे जस्टिस मेहरचंद महाजन। लेकिन अगर आपके क्वेश्चन में आया who was the last PM of Jammu and Kashmir, तो वो कौन थे, शबाश गुलाम मोहम्मद बख्शी, ठीक है। तो कल के लेक्चर में हमें थोड़ा सा लिखने में गलती हुई थी, हमने आपको बोला था हरी सिंह, तो हरी सिंह नहीं है बेटा, वो महारा सॉरी वो हरी सिंह तो है नहीं शायद, हाँ, नहीं हरी सिंह नहीं। कल के लेक्चर में हमने आपको बताया था who was the last prime minister of Jammu and Kashmir, तो हमने आपको बोला था Sheikh Mohammad Abdullah, sorry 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 sorry, तो हमने आपको बोला था शेख मोहम्मद अब्दुल्ला कल के लेक्चर में, लेकिन Sheikh Mohammad Abdullah prime minister last नहीं होते जे एंड के के, क्योंकि उसके बाद बख्शी आते हैं, बख्शी गुलाम मोहम्मद, ठीक है।
तो उसके बाद बख्शी गुलाम मोहम्मद आते हैं। So the last prime minister of Jammu and Kashmir is Bakshi Ghulam Mohammad. लेकिन पहले कौन होते हैं? पहले होते हैं जस्टिस मेहरचंद महाजन, ठीक है। <clears throat> ओके, ये हमने कल के लेक्चर में <clears throat> आपको क्लियर किया था। फिर से एक बार यहाँ पे कंफ्यूजन दूर करेंगे। पहले जो पीएम होते हैं जम्मू एंड कश्मीर के वो होते हैं जस्टिस मेहरचंद महाजन, और जो आखिरी होते हैं वो होते हैं बख्शी गुलाम मोहम्मद। ओके, तो दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे क्या बन सकता है? Treaty of Amritsar was signed between. बेटा देखो, क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले ये जो मैं, जो मैंने जितने भी क्वेश्चन लाए हैं ना, ये आपके पेपर्स में आ चुके हैं। JKSSB ने ये क्वेश्चंस पूछे हैं। तो बिल्कुल जब JKSSB ने क्वेश्चन पूछे तो बहुत ज़्यादा आवश्यकता है कि ये फिर से आ सकते हैं, यानी बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि ये क्वेश्चन आ सकते हैं। तो बेटा करते हैं हम solve second question. Treaty of Amritsar was signed between, तो मैंने आपको बताया था ट्रीटी ऑफ अमृतसर किस किस के बीच में साइन हुई थी? गुलाब सिंह और ब्रिटिश के बीच में। लेकिन बेटा मैंने आपको वहां पे ये भी बोला था 1846, ठीक है। ट्रीटी ऑफ अमृतसर एक तो 1808 में होती है, दूसरा 1846 में होती है, ठीक है। तो 1846 वाली होती है ट्रीटी ऑफ अमृतसर, गुलाब सिंह और ब्रिटिश के दरमियान। ओके, इसके बाद बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड पे लिखा है when did Jammu and Kashmir accede to India. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जम्मू एंड कश्मीर ने कब एक्सीड किया इंडिया को, यानी इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन कब साइन कराया गया? तो बेटा मैंने आपको कल भी बोला, जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन है यानी India sorry Jammu and Kashmir accede कर रहा है इंडिया की तरफ, वो 26 अक्टूबर 1947 को साइन किया गया, ठीक है। 26 अक्टूबर 1947, क्यों? क्योंकि 24 अक्टूबर को यहाँ पे पाकिस्तान के फौज और पाकिस्तान के बहुत सारे लोग यहाँ पे मतलब रेबलियन आते हैं, यहाँ पे एज, uh, इन्वेडर्स आते हैं। तो 26 अक्टूबर को वो चले जाते हैं श्रीनगर, सॉरी श्रीनगर से महाराजा हरि सिंह चले जाते हैं जम्मू, और वहां पे वो इंडियन गवर्नमेंट के साथ बैठ के शाबाश क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करते हैं 26 अक्टूबर 1947। ओके, इसके बाद, अ, एक और क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में। Bus service which was launched between Kashmir and Muzaffarabad, यानी जो, अ, एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव था कि बस सर्विस को, एक बस सर्विस श्रीनगर से शाबाश मुजफ्फराबाद तक जाती, यानी इंडिया से लेकर पाकिस्तान जाती थी बस सर्विस जो जाती थी, अभी, अ, रुकी हुई है। तो वो उस बस सर्विस का नाम क्या है? वो उस बस सर्विस का नाम रखा गया था कारवान अमन। ओके, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, उस बस सर्विस का नाम है कारवान अमन, ठीक है। ओके बेटा, <clears throat> ओके।
सॉरी, ठीक है, तो उस बस सर्विस का नाम क्या है? कारवान अमन। Number fifth question, who was the last ruling king of Jammu and Kashmir? तो सबको पता होगी last ruling king of Jammu and Kashmir कौन थे, सबको पता होगी, वो थे महाराजा हरि सिंह। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। According to the Kalhana who was the first king of Kashmir? मैंने आपको पढ़ाया है, पहला लेक्चर मेरा याद कीजिए, go to the first lecture, see there, मैंने आपको पढ़ाया था। कल्हण ने बोला है अपनी राजतरंगिणी में कि गोनांडा फर्स्ट जो थे, he was the first king of Kashmir. Okay, तो आते हैं हम क्वेश्चन सेवंथ पे। क्वेश्चन सेवंथ पे लिखा है Lalitya Datta was the ruler of which dynasty. बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया। देखो बेटा, अगर कोई क्वेश्चन बार बार पूछा जा सकता है तो इसका मतलब है ना इस पर्सनैलिटी में कुछ है, ये कोई खास पर्सनैलिटी है। हाँ तो बिल्कुल ललित्या दत्ता एक खास पर्सनैलिटी थे, उसको एम्परर सॉरी उसको कनकरर ऑफ the world भी कहते थे, यानी दुनिया को फतह करने वाला, यानी जिसने दुनिया को फतह किया था। सो ललित्या दत्ता को कनकरर ऑफ the world भी कहते हैं। और इसने इंडिया में बहुत ज़्यादा, यानी मेनली कश्मीर में इसने बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो अपना जब ये रूल में आए थे, जब एज ए बादशाह थे यहाँ पे, तो उसने बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम किया। लाइक इसके दौर में, सॉरी, इसके दौर में आर्ट, आर्किटेक्चर, बाकी बाकी जितना भी है, यानी आर्ट, आर्किटेक्चर, फन जो भी है, ये इसको बढ़ावा किसने दिया? ललित्या दत्ता ने, यानी इसी ने इसको यहाँ पे इनिशिएट कराया, बढ़ावा दिया, ठीक है, फ्लोरिश करवाया जम्मू एंड कश्मीर में और पूरे पूरे इंडिया में, ठीक है। तो ललित्या दत्ता जो थे ये करकोटा डायनासिटी के थे, शाबाश। करकोटा डायनास्टी के पहले ही कौन होते हैं? दुर्लभा वर्धना, ठीक है, नाम नहीं बोलना आता है, तो स्पेलिंग लिखता हूँ, D U R L A B V A R D H A N A, Durlabhvardhana, ठीक है, ये फर्स्ट रूलर होते हैं करकोटा डायनास्टी के। ओके, एक और question, the famous Hari Parbat fort is known as Kohimaran, ठीक है ना, मैंने आपको अपने लेक्चर में पढ़ाया है। देखो जो जो मैंने पढ़ाया है बिल्कुल JKSSB में पूछा गया, यानी हारी पर्वत को किस नाम से और जानते हैं हम? उसको हम कोहिमारान के नाम से जानते हैं। Okay, treaty of Amritsar is also known as, Amritsar जो ट्रीटी करी गई थी किस किस के दरमियान? गुलाब सिंह और ब्रिटिश लोगों के दरमियान, ठीक है, तो उस ट्रीटी को हम सेल डीड भी कहते हैं। क्यों बेटा? आपने अकाउंटेंसी में पढ़ा होगा डीड टर्म, ठीक है, डीड, पार्टनरशिप डीड तो वहां पे पढ़ी होगी। डीड का मतलब होता है तहरीर, यानी जब आप तहरीरी कोई काम लिखते हो, जब आप डॉक्यूमेंट्री वर्क करते हो, जब आप मुहादा कागज पे लिखते हो, तो बेटा उसको डीड कहते हैं, तहरीर कहते हैं। इसी तरह से ये सेल डीड हुई थी, ब्रिटिश लोगों ने बेचा था, बेचा था महाराजा गुलाब सिंह को 75 लाख में, तो ठीक है, that's why it's called as sale deed. Okay, नंबर टेंथ क्वेश्चन और इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन वो ये कि Mughal emperor who brought the hair of prophet peace be upon him to Kashmir. तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जो हेयर है, मतलब उनके एक बाल मुबारक, वो कश्मीर में किसने लाए थे, वो किस मुगल एम्परर ने लाए थे? औरंगज़ेब में। देखो बेटा, ये क्वेश्चन गलत पूछा गया है, क्यों? क्योंकि औरंगज़ेब ने खुद नहीं लाया, बल्कि इसके रेन में औरंगज़ेब ने उनको अथॉराइज किया था, उनको परमिशन दिया था, जाओ कोई बात नहीं, आप ले जा सकते हो उसको कश्मीर, ठीक है, ओके। तो ये औरंगज़ेब ने, लेकिन मैंने आपको अपने लेक्चर में वहाँ पे बताया था, अगर आपको क्वेश्चन आता है इंडिया में, इंडिया में किसने ये लाया था, यानी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हेयर जो है ये इंडिया में किसने लाया था, तो ये लाया था शाही जहां ने, शाही जहां के रेन में आया था हिंदुस्तान ये, लेकिन फिर कश्मीर ये औरंगज़ेब पे के रेन में आया था, ठीक है। तो हमने हिस्ट्री के 10 क्वेश्चन 10 मिनट में सॉल्व किए, क्योंकि इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल कुछ था ही नहीं, बस मेमोराइज करना था, ठीक है, यानी आपको बस याद करनी है चीज़ें, या बस मैंने आपको क्वेश्चन पूछे तो जिन बच्चों ने मुझसे पढ़ा होगा, मेरे लेक्चर्स देखे होंगे, तो उनको तो सारा आया होगा यार, क्योंकि ये वाले क्वेश्चन तो बिल्कुल JKSSB के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है। तो बिल्कुल माशाल्लाह हम सक्सेसफुल हो चुके हैं अपने मिशन में, क्योंकि हमने मतलब ठान लिया था कि हम आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करेंगे और वो भी 10 लेक्चर्स में, तो हम कवर कर चुके हैं और पूरा सिलेबस देखो ना, क्वेश्चंस हमने किए, ये तो आए थे JKSSB में और हमने एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा है, मतलब सारे क्वेश्चन तो मैंने आपको बताए थे अपने लेक्चर्स में, ठीक है। लेकिन बेटा अब बात क्या है, अब बात है मैंने आपको अकाउंटेंसी नहीं पढ़ाई है, लेकिन अकाउंटेंसी के क्वेश्चन कराएंगे हम आपको, क्योंकि जहां पे भी डाउट होगा अकाउंटेंसी में I am here, तो मैं यहाँ पे हूँ, आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप मुझे अपने डाउट शेयर कीजिए तो मैं आंसर करूंगा, hopefully I will try my best to answer the question, ठीक है। तो अकाउंटेंसी का पहला क्वेश्चन बहुत मज़ा आता है, क्योंकि जब कंसेप्चुअल कोई चीज़ होती है तो उसको पढ़ने में मज़ा आता है और क्वेश्चन सॉल्व करने में भी बहुत मज़ा आता है। देखो अकाउंटेंसी बहुत अच्छी, मतलब बहुत अच्छी स्ट्रीम है अकाउंटेंसी अगर आप पढ़ोगे। खैर फिलहाल आपको JKSSB का अकाउंट असिस्टेंट एग्जाम क्वालिफाई करना है, तो best of luck for that. फिलहाल हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, सॉरी पहले क्वेश्चन पे। पहले क्वेश्चन पे लिखा है a profit and loss account is prepared, ठीक है। देखो बेटा, जब एग्जाम देने जाओगे ना, एग्जाम देने से पहले आप पहले ट्रेडिंग अकाउंट, ठीक है, इसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और इसके बाद शाबाश बैलेंस शीट का क्या करेंगे आप, इनका कंपैरिजन करेंगे जब आप एग्जाम देने जाओगे, ठीक है। तो ये trading account, balance sorry profit and loss account और बैलेंस शीट जो है ना बेटा, इनको हम कलेक्टिवली शाबाश फाइनल अकाउंट्स कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये फाइनल, ये एंड प्रोसेस होती है। अकाउंटेंसी का जो एंडिंग प्रोसेस है वो है प्रिपेयर करना trading account, profit and loss account, balance sheet.
इस ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट और लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट को आप कंपैरिजन करके रखना अपने नोटबुक पे, तब जाके आप एग्जाम में देना, एग्जाम में चले जाना और तब जाके एग्जाम में लिखना, ठीक है, क्योंकि इसमें एक दो क्वेश्चन तो आ ही जाएंगे। Take my word, mark my word, इसमें से तो दो तीन क्वेश्चन आ ही जाएंगे, ठीक है। तो लेके आए हैं हम आज का क्वेश्चन। देखो बेटा, a profit and loss account is prepared. Profit and loss account कब बनता है, ठीक है, तो ठीक है, मैंने आपको बोला यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट, यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है ना बेटा, यहाँ पे बैलेंस शीट। तो आप इसकी ट्रिक याद रख लीजिए, मैंने ट्रिक बनाई है ऑन फॉर एंड ऑन, ठीक है, यानी ट्रेडिंग अकाउंट और बैलेंस अकाउंट को हम कब बनाते हैं, on a particular time, on a particular point of time, ठीक है। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को हम फॉर ए गिवन पीरियड बनाते हैं, यानी किसी वक्त के लिए बनाते हैं, यानी हमने एक साल के लिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया, यानी एक साल में मुझे प्रॉफिट मिला, लॉस मिला, ठीक है, that is for a given period of time, एक साल के लिए, क्वार्टर के लिए, ठीक है, यानी जितना भी आपका अकाउंटिंग पीरियड होगा, एक साल, क्वार्टर या छः महीना, ठीक है। यूजुअली हम फाइनेंशियल अकाउंट, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एक साल के लिए बनाते हैं, क्योंकि फाइना अगर फॉर एग्जांपल हमें किसी कंपनी का देखना होगा तो उसका अकाउंटिंग पीरियड कितना होगा, उसका फाइनेंशियल ईयर कहाँ तक होगा, उसका एकेडमिक कैलेंडर ईयर कहाँ तक होगा, उसी के लिए हम बनाते हैं। तो आप बस यहाँ पे ट्रिक याद रख लीजिए, जो ट्रेडिंग है that is known as on, balance sheet भी ऑन और प्रॉफिट एंड लॉस फॉर, ठीक है, ये ट्रिक है, बस इसमें कोई नया चीज़ नहीं है, बस इतना याद रख लीजिए, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हम फॉर ए पर्टिकुलर पीरियड के लिए रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन है, a profit and loss account is prepared for a given for a certain given period at a particular point of time on a fixed date, ठीक है। जो पेड बैच स्टूडेंट्स है ना बेटा, उनको तो सर ने JK study for civil circle में जो सर अकाउंटेंसी पढ़ाते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे सर हैं, बहुत ही ज़्यादा वास्ट नॉलेज है उनकी और आर्ट ऑफ टीचिंग भी बहुत ही बढ़िया है। I hope कि उसने सारा कवर किया होगा आपको। लेकिन जो यूट्यूब देख रहे होंगे, अगर ये लेक्चर मेरा आ, मतलब पब्लिक आया तो जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है पेड में, तो उनके लिए अगर कोई कन्फ्यूजन होगा they can ask me, I can I am here to clear their doubts, ठीक है। तो सिंपल पहले क्वेश्चन में कोई मसला नहीं है, बस एक ट्रिक याद रखनी है, क्योंकि एक पहला क्वेश्चन कंसेप्चुअल नहीं है, एक मेमोराइज वाली टर्म है जो आपको मेमोराइज करना है। अब इसके बाद दूसरा क्वेश्चन, तो दूसरे क्वेश्चन में लिखा है balance sheet shows the, balance sheet क्या दिखाती है? क्या बैलेंस शीट दिखाती है profit earned by the account, यानी sorry profit earned by the business, business ने कितना प्रॉफिट कमाया है, क्या ये बैलेंस शीट दिखाती है? देखते हैं। टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड, यानी इसमें कितने एम्प्लॉयड आपने, यानी टोटल कैपिटल कितनी है वहां पे आपकी, क्या ये दिखाती है? देखते हैं। बैलेंस ऑफ ऑल अकाउंट्स, क्या ये बैलेंस दिखाती है, या फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ बिजनेस, या ये फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ बिजनेस दिखाती है। तो देखो बेटा, हम बैलेंस शीट इसलिए प्रिपेयर करते हैं ताकि हमें फाइनेंशियल पोजीशन की पता चले। क्यों? क्योंकि अगर हम फाइनल अकाउंट्स की बात करते हैं ना बेटा, तो फाइनल अकाउंट्स में मैंने आपको बोला तीन अकाउंट्स आते हैं। कौन कौन आता है? Trading account, pro oh shit, trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट। तो बेटा ट्रेडिंग अकाउंट से हम क्या देखते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस से हम क्या देखते हैं और बैलेंस शीट से हम क्या देखते हैं। ये जो ये ट्रेडिंग अकाउंट या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, इनको हम इनकम स्टेटमेंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? इनको हम, यानी ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट और लॉस को हम इनकम स्टेटमेंट कहते हैं, ठीक है। यानी ये इस इनकम के बारे में आपको बताती है, ठीक है, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आपको प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बताती है, ठीक है। लेकिन जो बैलेंस शीट है ना बेटा, ये आपको इसको एक और नाम हम देते हैं, that is called शाबाश फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। यानी ये आपको फाइनेंशियल पोजीशन देती है, ये आपको शाबाश फाइनेंशियल पोजीशन देती है, यानी आपके कितने एसेट्स है बिजनेस में, आपकी कितनी लायबिलिटी है बिजनेस में। इसीलिए बेटा आप जब लिखते हो ना बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट में एक साइड यहाँ पे लायबिलिटी होती है, सॉरी एसेट्स होते हैं, फिर लायबिलिटीज होती है, ठीक है। तो आप देखते हैं कितनी लाइबिलिटी है, कितने एसेट्स है। यानी जब आप चेक करते हो at the end of the period कि मेरे बिजनेस में कितनी एसेट्स है, मेरे बिजनेस में कितनी लाइबिलिटी है, तो उस चीज़ को हम नाम देते हैं बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट से हम फाइनेंशियल पोजीशन चेक करते हैं, अपने बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन चेक कर सकते हैं। लेकिन trading and profit and loss account से हम इनकम स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं, ठीक है, यानी आपको प्रॉफिट आया है या लॉस हुआ है। ट्रेडिंग अकाउंट से हम ग्रॉस प्रॉफिट और ग्रॉस लॉस देखते हैं, और शाबाश शाबाश प्रॉफिट एंड लॉस से हम नेट प्रॉफिट और नेट लॉस देखते हैं, आपको नेट प्रॉफिट हुआ है या नेट लॉस हुआ है। देखो बेटा, मैंने बोला ट्रेडिंग अकाउंट, मैंने बोला profit and loss account. Trading account में हम ग्रॉस प्रॉफिट देखते हैं, प्रॉफिट अकाउंट, प्रॉफिट और लॉस अकाउंट में हम नेट प्रॉफिट देखते हैं। सर डिफरेंस क्या है नेट प्रॉफिट और ग्रॉस प्रॉफिट की? तो बेटा अगर हम ग्रॉस में से इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस निकालेंगे ना, उसी को हम नेट प्रॉफिट कहते हैं बेटा, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। खैर अभी मैं पढ़ना पढ़ाना नहीं चाहता हूं, क्योंकि अगर कोई कंफ्यूजन होगा, कोई डाउट होगा तो मुझे आप पर्सनली कह सकते हैं, ठीक है। अभी तो हम एमसीक्यू चेक करेंगे। ओके, इसके बाद stock in a trade is, अगर हम स्टॉक की बात करें बेटा, what is stock? Stock क्या होता है? स्टॉक होता है जो माल होता है, जो बेचना होता है, ठीक है, उसको हम स्टॉक कहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे फॉर एग्जांपल पैंट की दुकान है या शर्ट की दुकान है, यानी मुझे कितने पैंट्स है या मुझे कितने शर्ट्स है वहां पे, उसको मैं कहूंगा स्टॉक, यानी मेरा स्टॉक है, ठीक है, यानी इन्वेंट्री है मेरी, यानी जितने भी फिनिश्ड गुड्स है उसको हम स्टॉक कहेंगे, ठीक है। यानी आपने जितने भी फिनिश्ड गुड्स है मतलब अपनी दुकान में, अपने बिजनेस में जो आपको बेचने हैं, उनको हम स्टॉक कहेंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ आया? स्टॉक क्या होता है? क्या ये करंट एसेट है, क्या ये फिक्स्ड एसेट है, क्या ये इंटेंजिबल एसेट है, क्या ये फिक्शियस एसेट है? <coughs> सॉरी। तो बेटा अगर हम पहले फिक्स्ड एसेट की बात करें तो फिक्स्ड एसेट होता है लैंड, फिक्स्ड एसेट होता है बिल्डिंग, फिक्स्ड एसेट होता है फर्नीचर। यानी इसका मतलब क्या होता है, फिक्स्ड एसेट क्या चीज़ होती है? फिक्स्ड एसेट होती है जो मोर देन वन ईयर के लिए आपके आपके बिजनेस में रहे। लैंड यानी पता नहीं, यानी सदियों तक रहती है। बिल्डिंग ये सदियों तक रहती है, ठीक है ना। तो उन चीज़ों का हम फिक्स्ड एसेट कहते हैं। इसी तरह से intangible asset, intangible asset for example आपका कॉपीराइट, फॉर एग्जांपल आपकी गुडविल, फॉर एग्जांपल आपकी आ, मतलब कॉपीराइट, गुडविल, ठीक है, इन चीज़ों का हम क्या कहते हैं? इन चीज़ों को हम इंटेंजिबल एसेट कहते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आपका नाम है, फॉर एग्जांपल मैंने अभी घड़ी पहनी है फास्ट ट्रैक, ठीक है, क्योंकि मतलब फास्ट ट्रैक का एक नाम है दुनिया में, मतलब फास्ट ट्रैक, ओ फास्ट ट्रैक पहनी है आपने, या ये मतलब जब भी बात आती है जहन में तो फास्ट ट्रैक की बात आती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल घड़ी की बात अगर आती है, अगर मैं वॉच की बात करूँ, ठीक है, तो क्यों? क्योंकि उसने नाम कमाया है, फास्ट ट्रैक ने नाम कमाया है, या सोनाटा उन्होंने नाम कमाया है, ठीक है। जैसे वैसे ही अगर मैं पैंट पहनूंगा तो मैं मतलब बोलूँगा कि मैंने लिवाइस पहना है, ठीक है, तो आ, तो मैंने लेविस पहना है, इसका मतलब है कि मैंने एक बड़ा ब्रांड पहना है, यानी जो ब्रांड होता है ना, ब्रांड मतलब एक गुडविल, that's goodwill आप भी कह सकते हो या ब्रांड कह सकते हो, ठीक है। तो वो उन चीज़ों को हम इंटेंजिबल एसेट कहते हैं, क्योंकि क्योंकि उसे हमारे बिजनेस को ज़्यादा मुनाफा आता है, क्योंकि मैंने नाम कमाया बिजनेस में, अब तो मुझे घर में जाकर बैठना है, लोग तो अब आ ही जाएंगे। यानी अगर मैं घर में बैठूंगा कि मैं तो नाम कमा चुका हूं, तो अब मेरे जो ग्राहक है, खरीदार है, वो तो आ ही जाएंगे अब, ठीक है। उसको हम कहते हैं इंटेंजिबल एसेट, क्योंकि ये तो एसेट ही है, ठीक है। और इसके बाद करंट एसेट, करंट एसेट होता है जो within a one year mature हो जाए, यानी जो विद इन ए वन ईयर खत्म हो जाए, that's called current asset. तो अब आप बता दीजिए स्टॉक क्या है? स्टॉक फिक्स्ड एसेट है, इंटेंजिबल एसेट है, फिक्स्ड एसेट है, करंट एसेट है। तो ये करंट एसेट है। क्यों? क्योंकि एक ही साल में जितना भी आपने स्टॉक जो माल है यूजुअली वो एक ही साल बिकता है, है ना, यानी वो एक ही साल माल आपने रखा है अपनी दुकान में, अपनी फर्म में, तो वो बेचना ही बेचना है, क्योंकि जितना आपने बनाया है एक साल के लिए वो तो पता ही है ना आपको कि कितना बनाया है मैंने और मुझे कितना बिकता है एक साल में, तो वो आप बेचते ही हो, that's called current asset. तो स्टॉक क्या बनता है फिर? ये करंट एसेट है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। What is a firm's, what a firm owes is called. जो फर्म ओ करती है उसको हम क्या कहते हैं? ठीक है, उसको हम डेट या लायबिलिटी कहते हैं। ठीक है, इस पॉइंट को ऐसे ही रखो, ये मैं कल आपको समझाऊँगा, वैसे अभी भी समझा सकता हूँ, कोई मसला नहीं है। तो, अ, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग पॉइंट है क्योंकि फर्म में दो तरह की चीज़ें होती है। One is capital, uh, sorry owners capital या ओनर्स इक्विटी। ओनर्स इक्विटी मतलब होता है, फॉर एग्जांपल अगर मैं मालिक हूँ किसी कंपनी का, तो मैंने अपने पैसे लगाए हैं बिजनेस में, that's called owners, uh, owners equity. दूसरा होता है, अ, शाबाश external equity. External equity, external equity का मतलब होता है, अ, एक्सटर्नल इक्विटी का मतलब होता है कि फॉर एग्जांपल मैंने किसी से उधार लिया, मैंने बैंक से उधार लिया है पैसे और मैंने बिजनेस में लगाए, that means bank कल को आ सकता है, मुझसे पैसे वापस ले सकता है, ठीक है ना। या अगर मेरा बिजनेस ठप पड़ गया तो मेरे जितने भी एसेट्स है उसकी नीलामी हो जाएगी, तो पहले बैंक को चली जाएगी वो पैसे, ठीक है, that is called, अ, तो वो क्या है मुझे, वो तो मुझे लाइबिलिटी है, ठीक है। ये जो, अच्छा अब ये कैपिटल हुई ना, यानी जो इक्विटी ओज, ओज यानी जितना भी है आपको, ये जो कैपिटल है, और कैपिटल हम किस कॉलम में लिखते हैं, ये हम लिखते हैं क्रेडिट कॉलम में, और क्रेडिट कॉलम में हमें यूजुअली लाइबिलिटीज लिखना है। बस आप एक ट्रिक याद रख लीजिए, ठीक है। हो तो हुआ तो ये, लेकिन, अ, ठीक है, तो that's why liability is the liability of the firm. Okay, इसके बाद क्वेश्चन है a trial balance is, a trial balance is, trial balance क्या है? देखो बेटा, ट्रायल बैलेंस हम कम ब-, कब बनाते हैं? अगर पहले मैंने तो, अ, सॉरी जर्नल बनाया, वेरी गुड, इसके बाद मैंने लेजर बनाया, ठीक है, यानी जर्नल से लेजर बनाना, मैं तो पोस्टिंग करता हूँ, इसको हम पोस्टिंग कहते हैं। अब अगर मैंने लेजर बनाया तो इसके बाद मैं ट्रायल बैलेंस बता-, बनाता हूँ, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस थर्ड स्टेप है अकाउंटिंग प्रोसेस का, ठीक है ना बेटा। तो ये जो ट्रायल बैलेंस है ये क्या करता है, ये मैं इसलिए, अ, ट्रायल बैलेंस बनाता हूँ ताकि इसके बाद मुझे फाइनल अकाउंट्स बनाने होते हैं, यानी मैं इस लेजर को बैलेंसिंग करता हूँ, ठीक है, मैं इस बैलेंसिंग करता हूँ। What is balancing? <clears throat> यानी <clears throat> जब मैं लेजर के हर एक अकाउंट को, ये लेजर है ना, चाहे इसमें कैपिटल अकाउंट हो, चाहे इसमें कैश अकाउंट हो, चाहे इसमें ड्राइंग अकाउंट हो, चाहे इसमें फॉर एग्जांपल, अ, मशीनरी अकाउंट हो, चाहे इसमें, अ, कोई भी अकाउंट हो, मैं उनको बैलेंसिंग करता हूँ, यानी डेबिट माइनस क्रेडिट। मैं देखता हूँ मुझे डेबिट ज़्यादा है या क्रेडिट ज़्यादा है, यानी अगर मैं डेबिट माइनस क्रेडिट करता हूँ उस चीज़ को हम बैलेंस कहते हैं। तो मैं अकाउंटिंग अकाउंट्स की, यानी जितने भी अलग-अलग अकाउंट होते हैं उनकी मैं बैलेंसिंग करता हूँ, तो उसी को हम कहते हैं ट्रायल बैलेंस, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन है, ए ट्रायल बैलेंस is a, शाबाश, a trial balance is a real account, nominal account, list of balances, none of this. देखो बेटा, ट्रायल बैलेंस कोई अकाउंट नहीं है, ठीक है।
ये जो ट्रायल बैलेंस है ये तो रियल अकाउंट नहीं है, ये तो नॉमिनल अकाउंट नहीं है, it is a list of balance. मैं तो ऊपर ही बता चुका हूँ आपको, इसमें हम बैलेंसिंग करते हैं, यानी अकाउंट्स का अलग-अलग बैलेंस निकालते हैं, डेबिट माइनस क्रेडिट, ठीक है। इसके बाद trial balance checks the, trial balance क्या चेक करती है? Arithmetical accuracy of the books, honesty of book keeper, accuracy of the book keeper या ऑल ऑफ these. ये तो arithmetical accuracy of books check करती है। बस आपको एक स्टेटमेंट याद रखना है, यानी ट्रायल बैलेंस हम इसलिए बनाते हैं ताकि arithmetical accuracy of books check हो जाए, ठीक है, ओके। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात, the amount bought in by the owner of the business should be credited to. देखो मैंने आपको बोला अभी, एक तो अकाउंटिंग इक्वेशन है, asset is equal to capital plus liability. ये जो कैपिटल होता है ये ओनर्स इक्विटी होती है, लायबिलिटी जो होती है ये एक्सटर्नल इक्विटी होती है, ठीक है। <clears throat> ये जो कैपिटल होती है ये होती है जो अपने जो, अ, ओनर होगा बिजनेस का उसकी अपनी कैपिटल ने उसने अपने बिजनेस में कितने कैश लगाए, अपना कितना, अ, इन्वेस्ट किया, that's called capital उसकी। और लायबिलिटी उसने उधार कितना लिया है, मतलब बिजनेस बैंक से या किसी और से, that is liability. तो एसेट होता है, तो मेरे पास कितने एसेट है। फॉर एग्जांपल अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने अपने घर में अपने इन पैसों से, अ, फॉर एग्जांपल एक फ्रिज लाया, एक, अ, एलईडी लाया, एक, अ, मिसाल के तौर पर सोफ़ा लाया फॉर एग्जांपल, और मैंने लाइबिलिटी यानी बैंक से लोन लिया है, फिर मैंने घर में फॉर एग्जांपल एक, अ, माइक्रोवेव ओवन लाया, ठीक है, फॉर एग्जांपल, अ, या कुछ और कोई ऐसा चीज़ जो मैंने घर में लाया, फॉर एग्जांपल, अ, मैंने घर में मैटिंग लाई मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल। तो लेकिन ये जो मेरा माइक्रोवेव ओवन है या मैटिंग है घर में, ये तो मुझे एसेट ही है ना बेटा। और जो मैंने फर्नीचर या मैंने फ्रिज या मैंने बाकी बाकी जो चीज़ें, ये तो मुझे एसेट बन गए ना, यानी दोनों तो एसेट है, यानी दोनों का सम एसेट है। हाँ, एक तो मुझे अपने पैसों से, दूसरा उधार के पैसों से, लेकिन एसेट तो है ना। तो इसी को हम इक्वेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? अ, जो अकाउंटिंग इक्वेशन है वो यही होती है, asset is equal to capital plus liability. पहले टाइम देखते हैं, अच्छा चार मिनट है अभी, ठीक है। तो ओके, यहाँ तक समझ आया आपको। मैं कहता हूँ कि जो ओनर ने अब बिजनेस में पैसे लगाए हैं ये उसको किस अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। ऑप्शन है ओनर्स इक्विटी, ड्राइंग, कैश या नन। देखो बेटा, इसने अपनी इक्विटी जो है यानी अपने पैसे जो है, अ, the amount brought in by owner, अच्छा ब्रॉट इन है यानी ये, अ, बिजनेस में अकाउंट यानी बिजनेस में पैसे लगाता है ये ओनर, यानी जो बिज-, ये मालिक है बिजनेस का, ये बिजनेस में अकाउंट लगाता है, सॉरी अमाउंट लगाता है, यानी इसमें इन्वेस्ट करता है। तो ये उसको किस में क्रेडिट हो जाएंगे? ये उसको क्या, क्या ये ड्राइंग में क्रेडिट हो जाएंगे? नहीं, ड्राइंग नहीं, ड्राइंग का मतलब होता है पैसे निकालना बिजनेस से, उसको ड्राइंग कहते हैं, तो इसमें तो नहीं हो जाएंगे। कैश, कैश में तो बिल्कुल भी नहीं हो जाएगी क्योंकि इसने कैश ही तो भरा ना, इसने तो कैश निकाला और भरा बिजनेस में, ठीक है, इसमें कोई चीज़ लाए या कोई फर्नीचर लाए।
ठीक है। तो इसमें फिर ऑप्शन क्या बचता है, ओनर्स इक्विटी। तो सिंपल है, मैंने आपको अभी भी बताया, यानी जितने मेरे पैसे हैं वो मेरी ओनर्स इक्विटी होती है, तो वो मेरे ओनर्स इक्विटी वाले अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे, क्योंकि मेरे इतने पैसों पे हक है मेरा, क्योंकि ये मेरे अपने पैसे, तो ये मुझे ओनर्स इक्विटी बन जाएंगे। शाबाश। If the following account types which would be increased by debit, देखो बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहता है कि इन अकाउंट्स को आपने देखना है, इन अकाउंट्स को आपने नीचे देखना है ऑप्शंस में, फिर आपको बताना है कि डेबिट कौन हो जाएगा। Liabilities and expenses, assets and equity, assets and expenses and equity and reserve, equity and revenues है, सॉरी यहाँ पे दिखेगा नहीं आपको, यहाँ पे रेवेन्यूज है, ठीक है, रेवेन्यू। देखो बेटा, देखो देखो एक ट्रिक याद रखो, यहाँ पे मैं डेबिट कॉलम लिखता हूँ, यहाँ पे मैं क्रेडिट कॉलम लिखता हूँ, हमेशा याद रखना। डेबिट आप एसेट साइड लिखा करो, यानी डेबिट में क्या क्या चीज़ आता है, एसेट आता है और एक्सपेंसेस एंड लॉसेज, यानी जितने भी आपके खर्चे होते हैं बिजनेस में और जितना भी लॉस होता है बिजनेस में वो हम डेबिट साइड लिखते हैं, ठीक है। यानी एसेट डेबिट साइड में हम एसेट लिखते हैं और एक्सपेंसेस एंड लॉसेज लिखते हैं। क्रेडिट साइड में क्या लिखते हैं, मेनली, यानी बहुत सारा तो लिखते हैं लेकिन मेनली मैं बात करता हूँ जो एग्जाम में आपको मेनली पूछा जाएगा, ठीक है। क्रेडिट में हम लिखते हैं शाबाश लायबिलिटी, यानी जितनी भी आपकी लायबिलिटी है। क्रेडिट में हम लिखते हैं इनकम एंड गेन, यानी अगर आपको बिजनेस में इनकम हुआ या गेन हुआ वो तो हम क्रेडिट साइड में लिखते हैं। इनकम में हम अगर गेन हुआ या इनकम आया वो तो रेवेन्यू ही हो गया ना, ठीक है, वो तो रेवेन्यू ही हो गया, ओके। और इसमें हम क्या लिखते हैं, लायबिलिटीज, इसमें हम सेल, बहुत सारे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स लिखते हैं, सॉरी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग तो डेबिट में लिखते हैं, यहाँ पे हम ड्राइंग लिखते हैं, ठीक है। तो आ, यानी आपने क्या याद रखा, अब एसेट, एक्सपेंसेस और लॉसेस ये हम मेनली डेबिट में लिखते हैं बेटा। क्रेडिट में लाइबिलिटीज लिखते हैं, इनकम लिखते हैं, गेन लिखते हैं और सेल लिखते हैं। अब क्वेश्चन क्या पूछता है, क्वेश्चन पूछता है कि इनमें से कौन डेबिट होगा, डेबिट करना है। देखो पहले लाइबिलिटी और एक्सपेंसेस, लाइबिलिटी तो क्रेडिट कॉलम है, एक्सपेंसेस डेबिट कॉलम है, यानी एक तो इसमें डेबिट है दूसरा क्रेडिट है, तो ये तो नहीं आएगा, हमें दोनों देखने हैं। दूसरा एसेट एंड इक्विटी, एसेट क्या है, एसेट तो डेबिट है, इक्विटी, इक्विटी तो ठीक था, इक्विटी क्या है, इक्विटी अगर यहाँ पे हुआ ना ओनर्स इक्विटी, वो तो कैपिटल है, वो भी क्रेडिट हो जाएगी। अगर ये एक्सटर्नल इक्विटी है तो वो लाइबिलिटी है, वो भी क्रेडिट हो जाएगी। मीन्स यहाँ पे एक तो डेबिट दूसरा क्रेडिट। तीसरा यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर ऑप्शन फोर देखते हैं, equity and reserve, equity, equity मैंने अभी बोला आपको ये तो क्रेडिट है, और रिजर्व, रिजर्व जो है that is also credit, means credit credit. अब कौन बचता है, अब बचता है ये, हम चेक करेंगे। मैंने आपको बोला एसेट का मतलब होता है डेबिट करो, और एक्सपेंस एंड लॉसेस भी मैंने आपको बोला डेबिट करो, ठीक है। तो option three is correct option. Time कितना हुआ, थर्टी मिनट्स हो गए, ओके। तो ठीक है बेटा, ये थे आज के questions. Okay bye, take care, अल्लाह हाफिज, and I will be waiting for your comments in the comment section, ठीक है, ओके।